हाई ब्लड पेशर कंट्रूल कैसे हो उसके लिए बहुत सारी चीज़े आपको जानी चाहिए पहला खाने पीने में क्या क्या बदलाओ चाहिए खाने में सबसे बढ़ा चाहिए कि आपका वजन कम हो जाना चाहिए अगर एक किलोग्राम वजन कम करते हैं तो हर किलोग्राम के लिए दो मिली मीटर आफ मरकरी आपका वर्ड ब्लड पेशर कम होगा वजन अगर जादा है तो इसको जरूर कम करिए और इसके लिए तक्निक बहुत सिंपल है कि सलाद सबजी और फ्रूट्स पे रहना जालू किजिए रोटी चावल बंद करें जिरो ओल ओवियसली खाना पड़े गए ही इसके साथ आपको नमक कम खाना पड़ेगा क्योंक नमक एक मेजर कंट्रिब्यूटर होता है ब्लड पेशर के लिए और उसके संग फ्रूट्स वेजिटेबल जादा खाएं फैट पूरा कट कर दें कोलेस्ट्रोल और ट्राइगलिसराई जितना हो सके फैट को अवाइड करिए ये तीन चीज बहुत इंपॉर्टन्ट है हर दी आदा गंटा वाक करेंगे तो आपको ब्लड प्रेशर काफी कंट्रोल रहेगा पर ब्लड प्रेशर कंट्रोल के लिए सबसे बड़ा जो रीजन होता हुआ है स्ट्रेस कम करना स्ट्रेस आज के जमाने में जितना तनाव आपका लाइफ में बढ़ेगा उतना ब्लड प्रेशर की जादा है blood pressure के लिए तनाव कम करने के लिए पहला काम है आपको analysis करना पड़ेगा कि यह तनाव हो क्यों रहा है तनाव दो कारण से होता है एक आप क्या चाहते हो और क्या हो रहा है अगर दोनों match हो जाता है तो तनाव बहुत कम हो जाती है तो देखे क्या आप चाहते हैं इसको तो आप चेंज करना बहुत easy है क्या हो रहा है दुनिया में क्या क्या चल रहा है उसको चेंज करना बहुत मुस्किल है तो ये सारी चीजे करना ही है पर इसके बाद भी जरूत हो तो आप दवाईया लीजिए ऐलोपैथी में बहुत सारी दवाईया है बीटा ब्लॉकर्स है कैल्सीम चैनल ब्लॉकर्स है और उसके संग अचकल कम से कम 15 तरह के और नहीं दवाईया आ गई जो ब्लड प्रेशर कंट्रूल करने में मदद करती है उनको लिया जा सकता है पर हमारा एम यह रहता है कि दवाईया आज ले लो पर आगे कोसिस करो कि बाकी नैचुरल मीन से आपके ब्लड प्रेशर कम हो जाए तो आपको दवाई की बहुत ज़्यादा जरूरत ना पड़ हैं इसको आप फॉलू करिए ब्लड प्रेशर जरू कंट्रूल आएगा अगर ब्लड प्रेशर कंट्रूल नहीं करते हैं तो यह बहुत बड़ा अगे नुकसान करेगा क्योंकि हाट को ज्यादा काम करना पड़ता है हाट की साइज मोटी हो जाती है और ब्लॉकिट बनाने म ब्लड प्रेशर बहुत मदद करता है तो प्लीज ब्लड प्रेशर को 120-80 ही रखने का कोसिस करिए हर उमर में 120-80 होनी चाहिए